नमस्कार, मेरा नाम कुसुम माहेश्वरी और आज की वीडियो में हम लोग समझ रहे हैं interest की एक और थ्योरी जिसका नाम है LOANABLE FUND THEORY। और इससे पहले CLASSICAL THEORY OF INTEREST जिन लोगों ने पढ़ा है, जिस जिन लोगों ने भी किया है उसको, उस उनके लिए ये थ्योरी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस उसका थोड़ा इम्प्रोवाइज्ड वर्जन है। तो यहाँ पर भी डिमांड एंड सप्लाई से ही हमने जो है ब्याज की दर को निर्धारित करना है। पर उससे पहले हम लोग समझते हैं कि LOANABLE FUND होता क्या है। LOANABLE FUND का लोन का मतलब क्या कि जो उधार लेना देना है ना, उधार लेने वाला, उधार लेना ही होता है लोन लेना, ठीक है। तो LOANABLE FUND क्या है कि यानी कि वो कैपिटल का वो हिस्सा जो कि लोन के लिए अवेलेबल है या बोरोइंग के लिए मार्केट में अवेलेबल है, यानी ये टोटल डिमांड ऑफ कैपिटल और टोटल सप्लाई ऑफ कैपिटल से डील करने की बजाय, जैसे कि CLASSICAL THEORY में डील किया गया, उसके बजाय ये सिर्फ और सिर्फ उस हिस्से पे कंसंट्रेट करता है जो कि बोरोइंग के लिए अवेलेबल है या उधार के लिए अवेलेबल है। तो इस थ्योरी का सबसे पहले जिक्र किया नट विक्सेल ने, जो कि एक स्वीडिश इकोनॉमिस्ट थे। उसके बाद ये जो इकोनॉमिस्ट हैं ऑलिन, मिर्डाल, लिंडाल, रॉबर्टसन, और इन लोगों ने जो है इस थ्योरी को इम्प्रोवाइज़ किया। ये सारे के सारे NEO-CLASSICAL इकोनॉमिस्ट थे, इसलिए इसको NEO-CLASSICAL THEORY OF INTEREST भी कह देते हैं। तो सबसे बहुत जल्दी जल्दी समझ लेते हैं कि LOANABLE FUND की सप्लाई, मैंने पहले ही बताया कि डिमांड एंड सप्लाई जहाँ पर मिलेंगे वहाँ रेट ऑफ interest डिटरमिन हो जाएगी। अब अंतर क्या है जो CLASSICAL THEORY और इसमें, वो स्कोप का अंतर है। वहाँ पर हमने सिर्फ सेविंग और इन्वेस्टमेंट की बात की थी, लेकिन यहाँ पर हम जो है बैंक क्रेडिट की भी बात कर रहे हैं, डिसहोर्डिंग और डिसइन्वेस्टमेंट की भी बात कर रहे हैं। समझ लेते हैं एक एक करके। जो सेविंग है वो आपको पता है सबसे बड़ा सोर्स है सप्लाई का LOANABLE FUND, यानी किसी के पास यदि सरप्लस इनकम है, उसका खर्च पूरा करने के बाद यदि इनकम बचती है, मान लीजिए मेरी इनकम ज़्यादा है तो मेरे पास कुछ पैसा है जो कि मैं मार्केट में आ, किसी को लोन पे दे सकती हूँ, तो वो एक बड़ा सोर्स बनता है। ये रेट ऑफ interest पे डिपेंड करता है, ज़्यादातर ज़्यादातर रेट ऑफ interest या फिर इनकम पे भी डिपेंड करता है। तो यदि मेरी इनकम ज़्यादा है, पहली बात, दूसरी बात मार्केट में रेट ऑफ interest ज़्यादा है, तो जो है मैं किसी को वो लोन पे दे सकती हूँ। तो ये हाउस होल्ड सेविंग होगी, बिजनेस हाउसेस भी इसी तरीके से सेविंग्स करते हैं, गवर्नमेंट भी सेविंग करती है। तो ये सारे के सारे जो है सेविंग्स जो है वो LOANABLE FUND की सप्लाई का एक कंपोनेंट है। उसके बाद बात करते हैं बैंक क्रेडिट की। बैंक हम सब जानते हैं, बैंक तरह तरह के लोन देता है, तो बैंक क्रेडिट के थ्रू भी जो है वो LOANABLE FUND की सप्लाई होती है। अब क्रेडिट क्रिएशन कैसे करता है, ये एक बहुत बड़ा चैप्टर है, उसको हम किसी दिन फिर डील करेंगे। अब डिसहोर्डिंग, ये एक हो सकता है किसी ने ना नाम सुना हो। डिसहोर्डिंग नया शब्द, होर्डिंग का मतलब होता है पैसे को संचय करना, यानी कि आ, मतलब आप क्या कहेंगे कि जैसे गुल्लक में डालती हूँ मैं पैसा, है ना, या तिजोरी में हम लोग पैसा रखते हैं, या पुराने टाइम में लोग जो है आ, मटके में डाल के ज़मीन के नीचे रखते, तो वो सारी होर्डिंग कहलाती है, है ना। तो वो होर्डिंग को डिसहोर्डिंग करना, डिसहोर्डिंग क्या हो गया, बिल्कुल ऑपोजिट हो गया उसका, असंचय जिसे कहेंगे। डिसहोर्डिंग का मतलब है कि मान लीजिए कि मैं, मैं, मैंने गुल्लक में पाँच रुपए के कॉइन्स इतने सारे इकट्ठे कर लिए, अब जो है मुझे ज़रूरत पड़ी है कि मुझे वो पैसा जो है वो किसी को, मैं, मैं सोचती हूँ कि मैं इसको ऐसे ही क्यों रखूँ, मैं इसको इंटरेस्ट पे किसी को उधार दे देती हूँ, तो वो जो है मेरा क्या कहलाएगा, डिसहोर्डिंग। तो डिसहोर्डिंग के थ्रू भी मार्केट में पैसा आ सकता है, यानी कि जब आप अपना बचत किया हुआ, अपना बचाया हुआ धन जो है वो मार्केट में ले आते हो और किसी को उधार दे देते हो, तो that is also a source of supply of loanable fund. इसी तरीके से डिसइन्वेस्टमेंट है। अब डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है, विनिवेश। विनिवेश का मतलब है, निवेश क्या होता है कि जब मैं एक दुकान खरीदी मान लीजिए मैंने, तो वो मेरा हो गया इन्वेस्टमेंट, है ना। मैंने कोई एक एसेट, कैपिटल एसेट खरीदी जिससे कि मैं और इनकम जनरेट करूँगी। अब डिसइन्वेस्टमेंट क्या है, डिसइन्वेस्टमेंट है कि मैंने एक दुकान बेच दी, ठीक है, मान लीजिए सत्तर लाख रुपए की दुकान बिकी, तो सत्तर लाख रुपया मेरे पास आ गया है, जिसको यदि मेरे पास कोई बिजनेस प्लान नहीं है तो मैं क्या करूँगी, मैं उसको मार्केट में किसी को उधार दे सकती हूँ और उस पर इंटरेस्ट कमा सकती हूँ। तो these are the four sources, ये चार तरीके हैं जिनसे कि सप्लाई मार्केट में आती है LOANABLE FUND की। अब डिमांड कौन करता है, है ना, जब सप्लाई तो आई है पर लेने वाला भी तो कोई होना चाहिए। तो लेना, लेना किसने है, तो लेना उन लोगों ने जिनके पास कोई प्लान है, मार्केट प्लान है, कोई स्टार्टअप है, कोई बिजनेस शुरू करना है, तो वो लोग इन्वेस्टमेंट के लिए जो है डिमांड करेंगे LOANABLE FUND की। कंजम्पशन हमें पता है, बैंक लोन, बैंक से हम लोन लेते हैं, वैसे भी आ, लड़की की शादी करनी है या घर बनाना है तो होम लोन, कार लोन, तो ये कंजम्पशन के लिए है कि हमने उपभोग करना है, उसके लिए हम लोन ले रहे हैं। फिर आता है होर्डिंग के लिए कि कुछ लोगों के दिमाग में ये होता है, और ख़ास तौर पे जब कोविड आया, जिन लोगों के पास घर में पैसा पड़ा था उन लोगों ने तो फिर आसानी से दिन निकाल लिए, जिनके पास कुछ भी नहीं था उनके लिए बड़ी मुसीबत हो गई थी। तो इसलिए ये होर्डिंग का भी मन में रहता है कि घर में कुछ पैसा जो है जमा साइड पे पड़ा होना चाहिए जो कोई इस्तेमाल ना कर रहा हो, तो होर्डिंग के लिए भी लोग जो है पैसा मांगते हैं। तो ये तीन पर्पज़ हैं जिनके लिए मांगते हैं। अब ये तो हो गई, ये है क्या, अब इनका रिलेशन क्या है, किससे, रेट ऑफ इंटरेस्ट से। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट से इन सब का रिलेशन पॉजिटिव है। यदि रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है तो सेविंग भी ज़्यादा होगी, ठीक है, तो पॉजिटिव स्लोप बनेगी। इन सब की स्लोप कैसी बनेगी, पॉजिटिव स्लोप बनेगी, ठीक है। और बैंक क्रेडिट भी, जब रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होती है तो बैंक ज़्यादा क्रेडिट क्रिएट करते हैं। डिसहोर्डिंग, यदि आपको लगे कि मार्केट में बहुत ब्याज मिल रहा है, लोग कमाए जा रहे हैं, मैंने पैसा वैसे ही ज़मीन के नीचे दबा रखा है, तो नेचुरल है आप निकालेंगे उसको बाहर, तो ये पॉजिटिव रिलेशन होगा। यहाँ पर इन सबका सबका रिलेशन कैसा है, नेगेटिव है, कि जितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई होगा आप होर्डिंग नहीं करना चाहेंगे, आप कंजम्पशन के लिए डिमांड नहीं करेंगे, आप इन्वेस्टमेंट के लिए भी हो सकता है कम डिमांड करें, राइट। तो ये इस तरह का पॉजिटिव और नेगेटिव रिलेशन है। अब आपने क्या करना है, सिंपली इसको ड्रॉ करना है, क्योंकि डिटरमिन कहाँ से होना है, सप्लाई और डिमांड से। अब इसमें डिमांड के लिए हमारे पास कितने कंपोनेंट हैं, ये पॉजिटिव, जो नेगेटिवली स्लोप्ड है वन टू थ्री, तो ये थ्री कंपोनेंट है जिनसे हमारी डिमांड क्रिएट हुई, ये चार कंपोनेंट हैं जिनसे हमारी सप्लाई क्रिएट हुई। रिलेशन हमें पता लग गया और इसको आप ड्रॉ करोगे तो इनका, इनको डिमांड साइड एक साइड जोड़ दोगे और सप्लाई साइड एक साइड जोड़ दोगे तो आपका ये डिमांड कर्व और सप्लाई कर्व आ जाएगा। और जब जहाँ पे ये दोनों बराबर होंगे ई पॉइंट पे, वहाँ पर हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट डिटरमिन हो जाएगी। हाँ, आपको एक बात बता सकती हूँ कि इसको बनाना कैसे है, क्योंकि कई बार, अ, इसको बनाने में ही बच्चों को टाइम लग जाता है। तो सिंपली आपने क्या करना है, सबसे पहले ये चार लाइंस खींच लीजिए, है ना, जो चार आपके सप्लाई कर्व्स हैं, तो चारों के सप्लाई कर्व बना लीजिए और इन चारों के सप्लाई कर्व बना के और यहाँ पर एक डॉट लगा दीजिए, सब पे डॉट लगा दीजिए, ठीक है। और यहाँ पर जो है उसी डॉट पे इनका इक्विलिब्रियम करवा दीजिए, तो बहुत सिंपली ये डायग्राम बन जाएगा। तो डायग्राम की बात भी हो गई है, loanable fund theory की बात हो गई। क्लासिकल थ्योरी पे ये बेसिकली एक इम्प्रूवमेंट था, क्रिटिसिज्म इसका भी है, ये थ्योरी भी इनडिटर्मिनेट है, होर्डिंग के कॉन्सेप्ट पे भी बहुत ज़्यादा जो है डिबेट होती रही है। केन्स जो है वो, आ, वो भी इसके, इस थ्योरी के अगेंस्ट ही थे। तो कुछ क्रिटिसिज्म के बावजूद भी ये थ्योरी अपने आप में neoclassicaltheory बहुत इंपॉर्टेंट है और मोर ओवर हमारे सिलेबस में है। तो होप आपको समझ में आई। Thank you so much for watching, keep watching and be happy.